स्वागत है आपका इंडिया पब्लिक खबर में और मैं हूँ अरजिता इंसान हो या जानवर प्यार और इंपोर्टेंस किसको कब, कहा, कैसे और किस से मिलेगा ये कोई नहीं जानता कई बार लोग अपने पालतू जानवरों को ऐसा special treatment देते हैं कि इंसान भी जलन महसूस करने लगे ऐसा ही मामला तमिलाडू से सामने आया है जहां बिल्लियों के pet parent ने उनके लिए कुछ ऐसा किया जिसकी उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की होगी आपने pregnant ladies की गोद भराई यानि baby shower की रस्म होते हुए देखी होगी या इस बारे में सुना तो जरूर होगा लेकिन क्या कभी आपने किसी जानवर की गोद भराई के बारे में सुना है शायद नहीं क्योंकि ऐसा आम तोर पर होता रही है पर तमिल नाजू के कोयमब टूर में एक ऐसा ही दिल्चस्प मामला देखने को मिला है जहां एक परिवार ने अपनी गर्भवती बिल्लियों के लिए गोद भराई की रस्म पूरी की बिल्लियों के मालिक का कहना है कि हमने अपनी गर्भवती बिल्लियों पर आशिरवाद बरसाने के लिए यह रस्म की है हम उन्हें special cat food, नाश्ता दे रहे हैं लोग मनुशियों के लिए गोद भराई करते हैं इसलिए हमने अपनी बिल्लियों के लिए भी ऐसा ही किया क्योंकि वो भी हमारे परिबार की सदस्य है हम क्लेनिक आये और डॉक्टरों के साथ गोध भराई की रस्म को पूरा किया बता दें कि बिल्लियों के गोध भराई की ये रस्म एक क्लेनिक पे पूरी की गई जहां जानवरों के डॉक्टर भी मौजूद थे इस अनोखी गोध भराई की रस्म में भाग लेने वाले एक वेटनरी डॉक्टर ने बताया कि गर्भवती बिल्लियों के लिए इस तरह का कारिक रम पहली बार किया गया है इससे गर्भवती बिल्लियों को खुशी मिलेगी बिल्लियों की इस अनोखी गोद भराई की तस्वीर खूब वाइरल हो रही है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि काली और सफेद रंग की ये दो बिल्लिया है जो माला भी पहने हुए है इसमें सफेद रंग की बिल्ली को एक महिला वैटनादी डॉक्टर ने अपनी गोद में उठाया हुआ है जबकि काले रंग वाली बिल्ली को दूसरी महिला ने अपनी गोद में लिया हुआ है जाहिर है इंसान हो या जानवर सभी को अपनी खुशिया सेलिब्रेट करने का पूरा हक है बस जरूरत है इस नजरिये से सोचने की और उसे पूरा करने की इस खास खबर में फिलहालत ना ही देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहे इंडिया पबलिक खबर के साथ हमारे योट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें